योगी सरकार द्वारा एक दिन पहले जिस डीएम के ट्रांसफर का ऑर्डर दिया जाता है, उसे 24 घंटे के अंदर ही निरस्त भी कर दिया जाता है। यानी कि योगी आदित्यनाथ सरकार द्वारा दिए गए फैसले को बदलना पड़ता है। हम जिस डीएम की बात कर रहे हैं वो कोई मामूली डीएम नहीं, बल्कि बनारस के डीएम कौशल राज शर्मा हैं, जो नरेंद्र मोदी के दुलरुआ डीएम माने जाते हैं। दुलरुआ का मतलब जानते ही होंगे आप। ऐसे में नरेंद्र मोदी के बिना परमिशन लिए उनके दुलरुआ डीएम का ट्रांसफर कैसे हो सकता है, चाहे इसका आदेश खुद योगी आदित्यनाथ ही क्यों न दिए हो। दरअसल बीते शुक्रवार को कौशल राज शर्मा का ट्रांसफर कर दिया गया था, लेकिन योगी सरकार को बीजेपी आला कमान ने जो आदेश दिया उसके कारण उन्हें 24 घंटे के भीतर ही अपना फैसला बदलना पड़ा है। अब सवाल उठ रहे हैं कि ऐसा क्या हो गया कि 24 घंटे के भीतर ही कौशल राज शर्मा, जिनका ट्रांसफर होने वाला था, उसे रोकना पड़ा, उन्हें फिर से बनारस में ही रोक दिया गया। नरेंद्र मोदी कौशल राज शर्मा को इतना पसंद क्यों करते हैं और कौशल राज शर्मा के ट्रांसफर को रोकने में क्या सीधा सीधा पीएमओ का हाथ है? पीएमओ मतलब प्रधानमंत्री का जो ऑफिस है उसका। हम आपको आगे बताएंगे। नमस्कार, मेरा नाम परितोष शाही है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। 24 घंटे पहले ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी के डीएम कौशल राज शर्मा के ट्रांसफर का ऑर्डर आया था। अब खबर आ रही है कि उस ट्रांसफर को रद्द कर दिया गया है। कौशल राज शर्मा बतौर जिलाधिकारी बनारस में साल 2019 से सेवा दे रहे हैं। कौशल राज शर्मा को प्रधानमंत्री का सबसे करीबी डीएम माना जाता है। वो डीएम होंगे ही, क्या है कि उनके संसदीय क्षेत्र से आते हैं। बताया जाता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का इनसे विशेष लगाव है। क्या यही कारण तो नहीं है कि इनका ट्रांसफर ऑर्डर आने के 24 घंटे के अंदर ही इसे रोक दिया गया है? कोरोना के समय इन्होंने तमाम बड़े बड़े चुनौतियों का सामना किया था। वर्ष 2006 के आईएएस अफसर कौशल ने जब बनारस के जिलाधिकारी का कार्यभार संभाला था तो उसके कुछ दिन बाद ही कोरोना महामारी का सामना करना पड़ा था। देश के प्रधानमंत्री और बनारस के सांसद नरेंद्र मोदी ने जिले के जिलाधिकारी के रूप में कौशल राज शर्मा को इसके लिए बड़ी जिम्मेदारी दी थी। इस दौरान उन्होंने बनारस के पूरे स्वास्थ्य व्यवस्था और लॉकडाउन को अपने निगरानी में रखा था। महामारी से उबरने के बाद प्रधानमंत्री के dream project Kashi Vishwanath corridor को पूरा करने की जिम्मेदारी भी इन्हीं के कंधों पर थी। बनारस की तंग गलियों में काशी विश्वनाथ कॉरिडोर के लिए जमीन अधिग्रहण करने का इतना बड़ा जिम्मा भी इन्हीं के कंधे पर था, क्योंकि उस इतनी तंग गलियां थी कि जमीन जल्दी कोई देने को राजी नहीं था, लेकिन सूझबूझ से इन्होंने काम किया और उस काम को बखूबी निभाया भी। यह काम किसी बड़ी चुनौती से कम नहीं था। इसके बाद लोकसभा चुनाव, विधानसभा चुनाव, विधान परिषद और पंचायत चुनाव को भी इन्होंने बड़े कुशलता से हैंडल किया था। वाराणसी को स्मार्ट सिटी के रूप में विकसित करने का काम भी इन्हीं की इन्होंने पूरा ईमानदारी से किया था। बनारस के डीएम कौशल राज शर्मा की गिनती यूपी कैडर के सबसे शांत, सबसे कुशल और तेज तरार अफसरों में होती है। कोरोना काल के दौरान उन्होंने लोगों को हित में रखते हुए जो मैनेजमेंट किए थे उसे लेकर प्रदेश की राजधानी से लेकर देश की राजधानी तक उन्हें खूब वाहवाही मिली थी। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के बेहतर क्रियान्वयन के लिए उन्हें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सम्मानित भी कर चुके हैं। जो डीएम प्रधानमंत्री का इतना करीबी हो, जिस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इतना भरोसा करते हो, उसे वे अपने संसदीय क्षेत्र से दूर कैसे जाने दे सकते थे? ऐसे में यूपी सरकार द्वारा दिए गए ट्रांसफर के ऑर्डर को 24 घंटे के अंदर ही निरस्त कर दिया गया है। उनके ट्रांसफर को रोकने का ऑर्डर खुद प्रधानमंत्री कार्यालय द्वारा आया था।
पीएमओ के तरफ से योगी शासन को यह भी कहा गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी में प्रशासनिक फेरबदल से पहले पीएमओ को आपको सूचित करना होगा। उनकी अनुमति के बाद से ही यहाँ के जिलाधिकारी ट्रांसफर किए जाएंगे। ऐसे में ऐसा लगता है कि बनारस में योगी आदित्यनाथ को कोई भी डिसीजन लेने से पहले उन्हें प्रधानमंत्री कार्यालय की अनुमति लेनी होगी। वहां से जब उन्हें ग्रीन सिग्नल मिलेगा तभी बनारस में योगी जी कुछ फेरबदल कर पाएंगे। जिस तरह से यह वाकया सामने आया है उससे इस बात ने को और बल दिया है जिसमें यह कहा जाता है कि योगी आदित्यनाथ और केंद्रीय आला कमान के बीच कुछ न कुछ चलता ही रहता है। 2022 विधानसभा चुनाव से पहले का वह फोटो आपको याद ही होगा जब उत्तर प्रदेश की फिजा में यह बात तैर रही थी कि योगी आदित्यनाथ और भाजपा आला कमान के बीच किसी बात को लेकर गहमा गहमी है या कोई खटास आ गई है। तो इस बात को दरकिनार करने के लिए, चूंकि चुनाव का माहौल था, अगर ऐसा बात सच में बाहर आ जाता तो गलत संदेश जाता जनता में, तो इस बात को दरकिनार करने के लिए बीजेपी ने नरेंद्र मोदी और योगी आदित्यनाथ का एक फोटो खूब वायरल किया था जिसमें नरेंद्र मोदी एक अभिभावक की तरह योगी आदित्यनाथ के कंधे पर हाथ रखकर चल रहे थे। इस फोटो के माध्यम से बीजेपी ने उस समय जो तमाम अटकलें चल रही थी उसे किनारा करने में उन्होंने सफल रही थी। उधर योगी सरकार की तरफ से यह बयान आया है कि वाराणसी में अभी विकास के कई सारे कार्य बचे हुए हैं जो कौशल राज शर्मा के निगरानी में हो रहे हैं। ऐसे में उनका ट्रांसफर होने से विकास कार्य की गति रुक जाती। हमने लोक हित में उनके ट्रांसफर को रोका है, समझ रहे हैं, रोका कहीं और से गया है और कहा जा रहा है कि हमने लोक हित में उनका ट्रांसफर रोका है। वहीं दूसरी ओर यह भी कहा जा रहा है कि 2022 में लोकसभा चुनाव होने हैं, इससे पहले यहाँ नगर निकाय चुनाव भी होने वाला है। यह दोनों चुनाव भाजपा के लिए किसी बड़ी चुनौती से कम नहीं है, बड़ा चुनौती का विषय है। अगर इसमें कोई गड़बड़ी हुई तो सीधे सीधे सवाल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर उठेंगे, जिससे नरेंद्र मोदी की छवि भी धूमिल हो सकती है। ऐसे में प्रधानमंत्री कार्यालय किसी तरह का रिस्क नहीं लेना चाहता था, जिसके कारण से इनका ट्रांसफर रोका गया है। बात चाहे जो भी हो, लेकिन कौशल राज शर्मा के ट्रांसफर रोके जाने से यह बात तो सच हो गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यालय के द्वारा ही यह निर्णय लिया गया है, जिस कारण से योगी आदित्यनाथ को अपना फैसला बदलना पड़ा है। वैसे वो योगी आदित्यनाथ अपना कोई फैसला नहीं बदलते हैं। ऐसे में आने वाले दिनों में उत्तर प्रदेश और केंद्रीय आलाकमान के बीच ऐसे ही बिना कोई शब्द बोले वार चलते रहेंगे, या फिर से मीडिया को यह बता दिया जाएगा कि सब ठीक है, आप लोगों को चिंता करने की जरूरत नहीं है। आगे इस खबर पर जो भी अपडेट आएगा हम आपको बत-, जरूर बताएंगे। बाकी खबरों के लिए रहिए, बने, बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए जनता जंक्शन। अगर आप यह वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को जरूर फॉलो कीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। अगर Youtube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कैमरा के पीछे हमारे सहयोगी हैं विशाल, बहुत बहुत धन्यवाद।